प्रिये छात्रों, सनात्कोत्तर द्वितिये सत्र के पांचवे पत्र एवं सनात्कोत्तर द्वितिये खंड हिंदी प्रतिष्ठा के दूसरे पत्र के पाठकरम के अंतरगत आज हम छाया वाद पर विचार करेंगे चायवाद हिंदी साहित्य के काविवायभव का उतकर्ष है। हिंदी साहित्य में इसका आरंब 1918 इसवी से माना जाता है। यह काविधारा सन 1936 इसवी तक प्रवाहित होती रही। इसमें जैशंकर प्रशाद, सूर्य कांत्र पार्ठी निराला, सुमित्रा नंदन पंग्त और महादेवी वर्मा जैसे अत्यंत महत्पोन कभी हुए। इसका विधारा के नाम छायावाद के आउचित्य को लेकर विद्वानों ने अपने अपने विचार व्यक्त किया है। आचारे शुक्लिन इसे रवीन्ना टेगोर की रहस्यात्मक कविताओं के प्रभाव से आया हुआ मानकर इसका सम्मन्द इसाई संतों के फैंटस मेटा छायावाद से जोडते थे। उन्होंने छायावाद को चित्रभाशा शैली भी का। जैशंकर प्रशाद इसमें मोती के भीतर छाया जैसी तरलता देखते हैं। मुकुर्धर पांडे इसे कविता न मानकर उसकी छाया मानते हैं। पंडित नंदुलारे बाश्पेई ने इसका संबंध युगबोध से जोडते हुए भी इसे मानव अथवा प्रकिर्ति के व्यक्त सौंधर में आध्यात्मिक छाया का भान का। डॉक्टर नगेंद्र ने छायावाद को इस्थूल के विरुद्ध सुक्ष्म का विद्रोह का। डॉक्टर नामवर सिंग ने अपनी पुस्तक छायावाद में बड़ी कलात्मक्ता और विश्वसनियता के साथ दिखाया है कि छायावाद वस्तुतह कई काविप्रवर्तियों का सामुहिक नाम है और वह उस राष्टिये जागरण की का व्यात्मक अहव्यक्ति है जो एक और पुरानी रूडियों से मुक्ति पाना चाहता था और दूसरी और विदेशी पराधीनता से अथ छायावाद के अचित्यों को लेकर विद्वानों के अलग-अलग विशार है सामान्नी रूप से हम कह सकते हैं की छायावाद का विशास्त्री बंधनों से मुक्ति मनुष्य एवं प्रकिर्ति के सुक्ष्म सौंदर्य का चित्रन तथा अज्याद के प्रती जिग्यासा ही छायावाद है चायावाद की प्रमुख प्रविर्तियों की हम चर्चा करेंगे। चायावाद की जो सबसे पहली महत्वण प्रविर्ति है वह है वयक्तिक्ता। चायावाद का आरम व्यक्ति के महत्व को स्विकार करने और करवाने से हुआ। व्यक्तिकत अनभूतियों की अविव्यक्ति में चायावादी कवी ने जो निर्भीकता और साहस दिखलाया वह पहले के कवी में नहीं मिलता। पंत जीने उच्छवास, आसु और ग्रंति में व्यक्तिक अनभूतियों की अवाद अविव्यक्ति की। पंत ने ही लिखा बाली का मेरी मनोरम मित्र थी। निराला ने लिखा मैंने मैं शैली अपनाई, अथवा देखा मुझे उस द्रिष्टि से जो मार खा रोई नहीं। ताद पर यह है कि चायावादी कवी नीजी धंग से बातें करता है, पाठक का आत्मी ये बन कर। कवियों ने अपने व्यक्तिकत जीवन संघर्ष की भी बेंजना की है, सरोज स्मृति में यही व्यक्तिक विद्रोग और भी खुल कर व्यक्त हुआ। दुख ही जीवन की कथा रही क्या कहूं आज जो नहीं कही। वस्तुता व्यक्तिवाधी छायावाद की विविद्ध प्रवर्तियों का केंद्र विंदु है। चायावाद की दूसरी प्रमुक प्रवर्ति है प्रकिर्ति प्रेम। प्रकिर्ति चित्रण में पहले के कभी जहां प्राकिर्तिक उपादानों या दृष्यों के इस्थूल रूप का वणन करके प्राया संतुष्ठ हो लेते थे। वहाँ चायावादी कभी ने प्रकिर्ति के अंतह स्पंदन का सुक्ष्म अंकन किया। संध्या का चित्रण मेगमें आस्मान से उतरती हुई सुन्दरी के रूप में करते हुए निराला उसकी गतिविधी इस प्रकार आखते हैं। तिमिरांचल में चंचलता का नहीं आभास और अलस्ता की सीलता किंतु कोमलता की वह नेली। सकी निरावता के कंधे पर डाले वाँ छाह के अंबर पत से चली। इसी प्रकार महादेवी ने रजनी का रूपक अभिसारीका के रूप में बाधा है। पंत का प्रकिर्ती वाणन छायवादी कवियों में विशिस्ट है क्योंकि उन्होंने प्रकिर्ती का चित्रन सबसे सहज धंसे किया है। इन कवियों ने न केवल प्रकिर्ति के कोमल रूपों के सुख्षु सौंदर का अंकन किया है बलकि कामाईनी का प्रलेवर्ण, पंत की परिवर्तन तथा निराला की बादल राग जैसी कविताओं में प्रकिर्ति के कठोर रूपों का भी अंकन किया है छायवाद के वेक्तिनिस्ट द्रिश्टिकोण ने ना केवल प्राकृतिक सौंदर में सुक्ष्मता दिखाई बलकि मानविय सौंदर में भी जैसे पंत की इन पंक्तियों में नारी के बाह सौंदर के साथ साथ आंतरिक सौंदर का भी आभास मिलता है कपोलों में उरका मृदुभाव, श्रवण नैनों में प्रिय वर्ताव, सरल संकेतों में संकोच, मृदुल अधरों में मधुर दुराव निसंदेः छायवाद ने नारी को मानविय सहरदयता के साथ अंकित किया है पंत की प्रशिद्ध पंक्ति है देवी मा सहचरी प्राण निराला ने बिध्वा को इश्ट देव के मंदिर की पूजा सी कहा और इलाहाबाद के पत पर तोड़ती हुई मजदूरनी का सुंदर चित्र खींचा प्रशाद ने नारी को श्रद्धा के रूप में देखा जो मनुष्य को स्रे के पत पर ले जाने वाली है नारी तुम केवल श्रद्धा हो विश्वास रजत नग पगतल में पियूश स्रोत सी बहा करो जीवन के सुंदर समतल में इस प्रकार चायावाद के वेक्तिनिष्ट त्रिष्टिकोंड ने प्रकरती सौंदर में ही सुख्ष्मता नहीं दिखाई बलकि मानो सौंदर के अंकन में भी संपूर्ण सहरदैता का परशे दिया है आज यहीं तक आज हमने चायावाद के आउचित्ते तथा उसकी विविद प्रवर्तियों के अंतरगत वयक्तिक्ता प्रकरती प्रेम मानो सौंदर और नारी चित्रन पर विचार किया है शेश प्रवर्तियों पर हम अगले व्याख्यान में विचार करेंगे धन्यवाद